ये मैंने एक छोटा सा कपड़े का पीस लिया है जिससे आज हम बरा बनाएँगे। तो बरा का साइज़ होगा 28 और 30 इंच, इसके साइज़ के हम बरा बनाएँगे। तो गाइस सबसे पहले हमें क्या करना है, इस तरीके से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे। कपड़े को हमने एक बार फोल्ड कर लिया, फिर हम इसको दो बार फोल्ड करेंगे। तो गाइस मैंने यहाँ पे इसको दो बार फोल्ड कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इसके ऊपर हम निशान लगाएँगे। किस तरीके से हमें इसके ऊपर निशान लगाकर, और यहाँ से देखो मैंने ये निशान लगा लिया है। यहाँ हम पाँच इंच के ऊपर निशान लगाएँगे और यहाँ पे हमें चार इंच पे निशान लगाना है। अब दोस्तों हमें इस निशान को इस निशान से मिलाएँगे, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा राउंड देते हुए। यहाँ से मैंने थोड़ा सा राउंड के अंदर निशान लगा लिया है। अब हम इसको कटिंग करेंगे। तो यहाँ से देखो धीरे से धीरे धीरे हम इसकी कटिंग करेंगे। ये नहीं है कि जल्दबाजी के अंदर कटिंग करें और एक्स्ट्रा हमारा जो पीस है वो कट जाए। यहाँ से मैंने इसको काट लिया है। अब यहाँ से हम बीच के अंदर से इसके पीस कर लेंगे। तो ये इसके चार पीस तैयार हो गए हैं। अब दोस्तों फिर से हम चार पीस और तैयार करेंगे। ऐसे कपड़े को रखेंगे और इसके ऊपर एक पीस रख लेते हैं और ऐसे हम इसके ऊपर निशान लगाएँगे। निशान लगाने के बाद में सेम उसी तरीके से हमें कटिंग करनी है। तो इसके अंदर से भी चार पीस और कट हो जाएँगे। तो टोटल जो हमारे ये पीस होंगे वो आठ पीस हमें तैयार करने हैं। फिर हमें इसकी सिलाई कैसे करनी है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो दोस्तों आप हमारे साथ वीडियो में एंड तक जुड़े रहें। आपको अच्छे से बरा की कटिंग एंड stitching है वो पूरी डिटेल से बताऊंगी। तो ऐसे हमें लेना है चार इंच इस पट्टी की चौड़ाई लेनी है। यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अब हमें क्या करना है, इसके अंदर से जो मैंने चार इंच ली है इसके अंदर से हमें दो इंच निकालना है। तो इसकी दो पट्टी तैयार हो जाएगी दो दो इंच की। तो यहाँ से ये दो दो इंच की हमारी दो पट्टी तैयार हो गई है। इस पट्टी को हमें ऐसे फोल्ड कर कर यहाँ से हम सिलाई करेंगे इस तरीके से, और कॉर्नर के ऊपर यहाँ पे हमें सिलाई लगानी है। तो गाइस इस तरीके से अब जो हमारे ये पीस थे, आठ पीस थे, इनको हमें ऐसे रखना है। यहाँ से हम रखेंगे और इसके ऊपर हमें रखते हुए और यहाँ से हमें सिलाई करनी है। टोटल हमारे ये आठ पीस थे और अब ये तैयार होंगे। देखो एक के साथ में ऐसे हमें जॉइंट करना है सबको सिलाई कर कर। तो इस तरीके से दोस्तों मैंने इसको सील लिया है। देखो कैसे हमने इसकी सिलाई की है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से हमने इसको सील कर तैयार किया है और ये मैंने जो पट्टी है वो भी सील ली है। ऐसे ही हम दूसरी पट्टी को तैयार करेंगे। अब हमें यहाँ से थोड़ा थोड़ा कट लगाना है। जैसे हम अपना नेक डिज़ाइन बनाते हैं, अंदर की फिटिंग के अंदर सिलाई लगाते हैं तो वहाँ ते वहाँ से हम कटिंग करते हैं, तो वैसे हम यहाँ से कटिंग करेंगे और सिलाई लगाएंगे। अब हमें ऐसे पीस को रखना है और फिर हमें सिलाई से इसको कवर करना है। तो इस तरीके से दोस्तों देखो यहाँ से हमें कैसे रखना है और इसके अंदर मैंने इस तरीके से ये सिलाई भी लगा ली है। बीच के अंदर जहाँ से मैंने एक पीस के ऊपर ही हमें कटिंग करनी है और उसी पीस के ऊपर हमें इस तरीके से सिलाई लगाकर कवर करना है। अब हमें क्या करना है, इस तरीके से दोस्तों ये पीस रखेंगे, पीस के ऊपर इस तरीके से दूसरा पीस रखेंगे और इसके बीच में हम ये पट्टी लगाएंगे। फिर हम इसकी इस तरीके से जैसे शेप बनाई है उसी तरीके से हम सिलाई करेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने यहाँ से यहाँ तक इसको सिल कर कंप्लीट कर लिया है। अब हम इसको सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद में हम इसके ऊपर भी अच्छे से सिलाई लगाएंगे बाहर की साइड में कॉर्नर के ऊपर, ताकि इसकी जो फिनिशिंग है वो बहुत ही अच्छी आएगी। तो इस तरीके से मैंने इसको भी सील कर तैयार कर लिया है। तो ऐसे हम दूसरे पीसेस को सील के तैयार करेंगे। तो दोस्तों ऐसे देखो यहाँ पे मैंने दोनों जो हमारे पीस थे वो मैंने डोरी लगाकर सील लिए हैं। अब हम इलास्टिक लेंगे। इलास्टिक को यहाँ से हमें देखो इसकी लंबाई हमें कितनी लेनी है वो आपको मोबाइल की स्क्रीन पे दिख ही रही होगी कि हमें इसकी लंबाई 25 इंच लेनी है। अब हम इसको बीच के अंदर से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर हमें, चलो पहले हम बीच के अंदर एक छोटा सा पीसेस लेते हैं और यहाँ पे हम रखकर इस तरीके से सिलाई लगा लेते हैं ताकि इसको सीलने के बाद में हमारी ये बरा की जो खिंचावट पड़ती है वो नहीं पड़ेगी। अब यहाँ से हम बीच के अंदर रखेंगे और फिर इलास्टिक को हम सिलाई से कवर करेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने इलास्टिक को रखते हुए और पूरे को सील लिया है और सील कर देखो अब हम इसके ऊपर एक सिलाई और लगाएंगे ताकि इसकी फिनिशिंग अच्छी आ जाए। तो मैंने बाहर की साइड भी अच्छे से इसके ऊपर सिलाई लगाकर कवर कर लिया है और बीच के अंदर भी एक मैंने छोटा सा पीस रखकर वहाँ भी मैंने सिलाई कर दी है। अब जो हमारी ये डोरी बची है, जो ऊपर की मोढे की साइड हमारी ये पट्टी होती है, वो हम इस तरीके से तीन इंच पे निशान लगाते हुए दोनों साइड में सिलाई करेंगे। तो यहाँ से मैंने सील दिया है और इसको हुक और आई होते हैं वहाँ से मैंने इसको सील दिया है क्योंकि इलास्टिक है, बहुत ही cumfrteble होता है। इसके साथ ही दोस्तों देखो हमारी ये सुंदर और प्यारी मजबूत cumfrteble बरा बनकर तैयार हो गई है। तो दोस्तों आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी, I hope आज की ये वीडियो आपको ज़रूर ही पसंद आएगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर चैनल पे नई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।